इस video में हम सीखेंगे किस तरीके से आप अपने whatsapp chats को हाइड कर सकते हो। whatsapp ने ये फीचर रिलीज किया कि आप अपने इंडिविजुअल चैट्स या फिर whatsapp ग्रुप्स के चैट्स को आप हाइड कर सकते हो इजीली। काफी सिंपल सा तरीका है, video में हम जानेंगे, तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। whatsapp के चैट्स को हाइड करने के लिए सबसे पहले अगर आपका whatsapp अपडेट नहीं है तो मेक श्योर अपने whatsapp को अपडेट करना है प्ले स्टोर में जाके, तभी हो सकता है मे बी आपको ये वाला फीचर मिले। अपने फोन के प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर में आपको जाके अपने whatsapp को अपडेट करना है। सिंपली यहाँ से अपने whatsapp को अपडेट करना अगर आपका अपडेट अवेलेबल है। उसके बाद अपने whatsapp को ओपन करना है, तो यहाँ से आप जिस भी चैट्स को हाइड करना चाहते हो सिंपली आपको यहाँ पे उस चैट पे टैप करके होल्ड करना है। फॉर एग्जांपल ये वाला चैट मुझे चैट लॉक से हाइड करना है, तो इसके लिए आपको सिंपली यहाँ पर टैप करके होल्ड करना है। फिर आपको ऊपर टॉप में काफ़ी सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो राइट हैंड साइड में आपको तीन डॉट वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपली आपको इस पर टैप करना है। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको एक लॉक चैट का फीचर मिलेगा, सिंपली आपको इस पर टैप करना है। आपके फ़ोन में जो भी पासवर्ड लगा हुआ है पासवर्ड फिल करके फ़ोन को अनलॉक करना है। अब ये वाला जो चैट है वो आपको लॉक वाले सेक्शन में देखने को मिलेगा। लॉक वाला सेक्शन देखने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर नीचे की तरफ स्वाइप करना है। फिर आपको लॉक चैट्स वाला सेक्शन देखने को मिल जाएगा, सिंपली आपको यहाँ पे आ जाना है। फ़ोन का पासवर्ड फिल करके आपको अनलॉक करना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने दो चैट्स को लॉक वाले सेक्शन में रखा है। तो जैसे कि मुझे चैट्स को ही हाइड करना है तो आपको यहाँ पर तीन डॉट वाले ऑप्शन में आ जाना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे चैट लॉक सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली आपको इस पर टैप करना है। यहाँ चैट लॉक सेटिंग्स में आपको हाइड लॉक चैट्स का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपली आपको इस पर टैप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक सीक्रेट कोड क्रिएट करना है। जैसे कि आपको यहाँ पर मैसेज में बताया जा रहा है find lock chats by entering your code into the search bar in the chats tab, chats will be unlocked and cleared if you forget your code and create new one. मतलब अगर आप अपने लॉक वाले चैट्स को हाइड करते हो तो लॉक वाले चैट्स को एक्सेस करने के लिए आपको यहाँ पर अपने whatsapp के चैट्स वाले टैब में आ जाना है। फिर आपको सर्च में जाना है और जो आपने यहाँ पर अभी सीक्रेट कोड बनाया होगा वही सीक्रेट कोड आपको चैट्स के सर्च में आपको फिल करना है वो चैट्स को एक्सेस करने के लिए। तो जैसे मैं आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ, सिंपली आपको यहाँ पे क्रिएट सीक्रेट कोड पे टैप करना है। जो भी आपको कोड बनाना है सिंपली आपको यहाँ पर कोड फिल करके नेक्स्ट करना है। कंफर्म सीक्रेट कोड में आपको वही फिर से कोड फिल करके डन करना है। उसके बाद आपका लॉक वाला चैट्स हाइड हो जाएगा। तो सिंपली आप यहाँ पर जैसे कि देख सकते हो लॉक चैट्स वाला सेक्शन आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से अपने चैट्स को आप यहाँ पे हाइड कर सकते हो। अब जैसे कि आपको लॉक वाला चैट्स देखना है तो इसके लिए सिंपली आपको चैट वाले टैब में आ जाना है। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में आ जाना है। सिंपली आपको यहाँ पर वही सीक्रेट कोड फिल करना है। जैसे ही आप सीक्रेट कोड फिल करोगे आपको यहाँ पे लॉक चैट्स वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप लॉक वाले चैट्स को एक्सेस कर सकते हो। लॉक चैट्स वाले सेक्शन से आपको चैट को अगर हटाना हुआ तो सिंपली आपको यहाँ पे बैक आना है और वो चैट्स पे आपको टैप करना है इस तरीके से होल्ड करके। फिर राइट हैंड साइड में आपको तीन डॉट में आ जाना है। फिर आपको यहाँ पे अनलॉक चैट्स वाले पे टैप करना है। पासवर्ड जैसे फिल करोगे जो आपका चैट्स होगा वो अनलॉक हो जाएगा। सो, इस तरीके से आप whatsapp में अपने चैट्स को हाइड कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ whatsapp का ये वाला फीचर आपके लिए यूजफुल रहेगा। अगर video में कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो।